Hello friends, welcome to A24 knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे स्टाफ सिलेक्शन कमीशन एसएससी की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन जो कि फ्रेंड्स जारी हुई है आपके SSC Selection Post Phase 12 recruitment 2024 के लिए। इसका ऑनलाइन फॉर्म आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं, इसके फ्रेंड्स बेसिक गाइडलाइंस के बारे में हम बात करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जो वेबसाइट है वो अभी प्रॉपर तरीके से काम नहीं कर रही है। इससे रिलेटेड मैंने पहले भी एक वीडियो प्रोवाइड किया था जिसमें हमने बात की थी कैसे आप यहाँ पर अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर सकते हैं। इसके लिए फ्रेंड्स मैंने आपको जानकारी जो वीडियो है वो पहले ही जॉबरास्ता डॉट कॉम पर प्रोवाइड किया हुआ है। अगर आपने रजिस्ट्रेशन का वीडियो नहीं देखा है तो आप रजिस्ट्रेशन के वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको करना होता है रजिस्ट्रेशन, तो रजिस्टर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और देखिए यहाँ पर आपको नया रजिस्ट्रेशन ही करना होगा क्योंकि ये पोर्टल जो है वो नया पोर्टल है। तो रजिस्टर नाउ पर क्लिक करना है, इसके बाद कंटिन्यू करना है। आपके पास आधार कार्ड है तो आप आधार कार्ड की जानकारी दे सकते हैं। टाइप ऑफ आईडी, अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं है तो आप कोई भी टाइप ऑफ आईडी सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आपको फ्रेंड्स यहाँ पर आपका नेम देना होगा मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग। आपने कभी अपना नाम चेंज किया है तो आप येस या नो कर सकते हैं। आपको यहाँ पर आपका जेंडर सेलेक्ट करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर आपका डीओबी इस कैलेंडर के माध्यम से सेलेक्ट करना होगा। आपका फादर नेम देना है, मदर नेम देना है, बोर्ड का नाम क्या है तो बोर्ड का नाम आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आपका रोल नंबर क्या है वो आपको देना होगा, ईयर ऑफ पासिंग देना होगा और हाईएस्ट क्वालिफिकेशन में आपकी जो भी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन है, मान लीजिए आपकी डिग्री अभी अपेयरिंग है तो भी आप हाईएस्ट क्वालिफिकेशन में डिग्री ही सेलेक्ट कर लेंगे। अगर आपके पास डिप्लोमा है, टेन प्लस टू है, टेंथ है, आपके अकॉर्डिंग कोई भी आपकी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन है आपके मोबाइल नंबर का और आपकी मेल आईडी का। तो यहाँ से फ्रेंड्स मोबाइल नंबर और मेल आईडी को आपको फ्रेंड्स यहाँ पर डालकर उसके बाद उस पर एक ओटीपी आती है, वो ओटीपी आपको वेरीफाई करनी होगी। ज़्यादातर जो प्रॉब्लम है सर्वर की वो यही आ रही है कि जो कि फ्रेंड्स आपका जो ओटीपी है वो वेरीफाई होने में समय लग रहा है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको थोड़ा वेट करना ही होगा क्योंकि ब्राउज़र अभी स्टार्ट ही हुआ है, क्योंकि नया पोर्टल है तो आपको थोड़ी बहुत समस्या स्टार्टिंग में आएंगी ही। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपका जब मोबाइल नंबर वेरीफाई हो जाएगा, इसके बाद आपको फ्रेंड्स आपका देखिए जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर मिल जाएगा। रजिस्ट्रेशन नंबर मिलने के बाद फ्रेंड्स आपको रजिस्ट्रेशन नंबर जो पासवर्ड आपको मिला है उसके साथ आप लॉगिन करेंगे और उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको एक नया पासवर्ड यहाँ पर जनरेट करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स कोई भी सिक्योरिटी क्वेश्चन आप यहाँ पर ले सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स जब आपका सिक्योरिटी क्वेश्चन का जब काम हो जाएगा, इसके बाद अपने रजिस्ट्रेशन नंबर और जो नया पासवर्ड आपने क्रिएट किया होगा और ये कैप्चा कोड डालकर आप इसमें लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद फ्रेंड्स आपके सामने देखिए कैटेगरी का ऑप्शन होगा, तो आपकी जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी जो भी कैटेगरी है वो आप सेलेक्ट करेंगे। नेशनलिटी आपको देनी है, कोई भी विजिबल आइडेंटिफिकेशन मार्क है तो वो आपको देना है। पीएच कैटेगरी है तो आप येस या नो कर सकते हैं और उसके बाद अपने एड्रेस को आप यहाँ पर एंटर करेंगे और उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट यहाँ से कर देंगे।
इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए डिक्लेरेशन होगा, तो यहाँ पर फ्रेंड्स आप प्रीव्यू कर सकते हैं आपके ओटीआर का और उसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ से इसे डिक्लेयर करके फॉर्म को सबमिट कर देंगे तो आपका जो ओटीआर है वो कंप्लीट हो जाएगा। मैंने इसकी प्रोसेस पहले ही आपको प्रोवाइड की हुई है, आप उस वीडियो को भी चेकआउट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए अब आपको लॉगिन करना होगा। लॉगिन करने के बाद आपको फ्रेंड्स फॉर्म को अप्लाई करना होगा। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स आपकी जो जानकारी है वो आपको ऑटोमेटिक यहाँ पर फिलअप मिलेगी, जो भी आपने रजिस्ट्रेशन में फिल की होगा। इसके बाद यहाँ पर देखिए आपके जो नेक्स्ट ऑप्शन है, जैसे आपका एक्स सर्विसमैन स्टेटस क्या है वो आप यहाँ पर बता सकते हैं, यस या नो आप करेंगे। इसके अलावा आपने कभी बेनिफिट लिया है एज ए एक्स सर्विसमैन तो आप यस या नो कर सकते हैं और उसके बाद इस डाटा को सेव एंड नेक्स्ट आप कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए पोस्ट रिलेटेड डिटेल्स आएंगी, तो आपको यहाँ पर रीजन सेलेक्ट करना होगा जहाँ से आपकी पोस्ट आप लेना चाहते हैं। तो इसके लिए फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए पोस्ट डिटेल सेक्शन यहाँ पर मिलता है, जिसमें आपको सिलेक्शन पोस्ट देखिए ट्वेल्थ 2024 का ऑप्शन मिल जाएगा। आप यहाँ से जो भी रीजन के लिए अप्लाई करना चाहें आप उस रीजन को सेलेक्ट कर सकते हैं और उसके बाद यहाँ से आप सर्च करेंगे तो आपको यहाँ पर देखिए पोस्ट कैटेगरी नंबर मिल जाएगा, इसके बाद पे स्केल मिल जाएगा, पोस्ट का नाम आपको मिल जाएगा और उसके बाद एक्शन पर आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको इससे रिलेटेड जो भी जानकारी आपको चेक करनी है उस पोस्ट से रिलेटेड वो सारी जानकारी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। साथ में फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो इनिशियल प्लेस ऑफ पोस्टिंग होगी वो कहाँ पर होगी, आपको जो क्या ड्यूटीज़ करनी होगी इस पोस्ट पर रहते हुए सारी जानकारी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। ऐसे ही friends field cum laboratory attendant, laboratory attendant तो टेंथ या आपके पास यहाँ पर ट्वेल्थ है या आपके पास फ्रेंड्स डिप्लोमा है या आपके पास डिग्री है तो आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं और अप्लाई करने से पहले इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस को जॉब रास्ता डॉट कॉम पर जाकर चेकआउट जरूर कर लें। तो यहाँ पर friends post post code select करने के बाद आपकी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन यहाँ पर आएगी। इसके बाद एसेंशियल क्वालिफिकेशन जो उस पोस्ट के लिए है वो आपको सेलेक्ट करना होगा। इसके बाद उस पोस्ट के लिए आप एसेंशियल क्वालिफिकेशन रखते हैं उसकी जानकारी आपको देनी है। आपका अगर मान लीजिए उस पोस्ट में कोई भी एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं, नहीं तो आप नॉट एप्लीकेबल करेंगे। अगर कोई एक्सपीरियंस है तो आप एक्सपीरियंस की जानकारी यहाँ पर दे सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपको एग्जाम सेंटर की प्रेफरेंस देनी होगी, तो तीन सेंटर्स आप यहाँ पर चूज कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स अगर आप पीएच कैंडिडेट हैं तो आप यहाँ पर यस या नो करेंगे। और इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए नीचे आपको कोई एज में छूट चाहिए तो आप उसकी जानकारी दे सकते हैं। स्किल टेस्ट का मीडियम आप कौन सा लेना चाहते हैं वो आप जानकारी यहाँ पर दे सकते हैं। और इसके बाद आएगा आपका फोटोग्राफ अपलोड सेक्शन। अब यहाँ पर देखिए जो फोटोग्राफ है वो आपको यहाँ पर अपलोड करनी है और इसके अलावा आपको कैप्चर करनी होगी लाइव फोटो। या फ्रेंड्स आप स्कैन कर सकते हैं इस क्यूआर कोड को और प्ले स्टोर से फ्रेंड्स एक ऐप जो होगा वो आप डाउनलोड कर सकते हैं, लाइव फोटो वीडियो डिवाइस आप यहां पर कैप्चर कर पाएंगे। तो यहां पर फ्रेंड्स जो सिंपल फोटो ही आपको अपलोड करनी है, कोई भी डेट या कोई भी नाम मेंशन करने की जरूरत नहीं है। इसके लिए सैंपल फोटो इसकी नोटिफिकेशन में ऑलरेडी दी हुई है, तो सिंपल फोटो आपको अपलोड करना होगा। इसके बाद आपको यहाँ पर सिग्नेचर अपलोड करना होगा। सिग्नेचर का जो साइज है वो दस से बीस के बी रहेगा। फोटोग्राफ का जो साइज है वो फ्रेंड्स बीस से पचास के बी के बीच में यहाँ पर रहना चाहिए और ये आपको लाइव फोटो ही यहाँ पर कैप्चर करनी है।
इसके बाद फ्रेंड्स जब आप इसे कैप्चर कर लेंगे, इसके बाद फ्रेंड्स आपका देखिए जो फॉर्म है वो फाइनली सबमिट यहाँ पर हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए जो आपके कास्ट सर्टिफिकेट्स हैं उसके जो एनेक्सर है वो आपको यहाँ पर दिए गए हैं, किस परफॉर्मा में आपका जो है सर्टिफिकेट होना चाहिए। इसके अलावा फ्रेंड्स वैकेंसीज की देखिए डिटेल्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है, जिसमें आपको रीजन मिल जाता है, आपके पोस्ट का नाम, पोस्ट कोड मिल जाता है, साथ में एज क्राइटेरिया आपको मिल जाएगा, क्वालिफिकेशन क्या मैंडेटरी है वो आपको जानकारी मिल जाती है, साथ में कितने नंबर ऑफ पोस्ट हैं वो भी जानकारी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। आप सबसे लास्ट में जब आएंगे तो टोटल नंबर ऑफ पोस्ट जो है वो दो हज़ार उनचास वैकेंसी जारी की गई है। S C, S T, O B C, E W S, general में जो वैकेंसीज हैं वो जानकारी आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। वैकेंसीज कम है पर फ्रेंड्स वैकेंसीज जो है ज़्यादा हो भी सकती हैं, बढ़ भी सकती हैं और इसका जो नोटिफिकेशन है वो आपका जारी हो गया है। छब्बीस फरवरी से अट्ठारह मार्च दो हज़ार चौबीस तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। ऑनलाइन पेमेंट आप उन्नीस मार्च तक कर पाएंगे। विंडो जो है करेक्शन की वो बाईस से चौबीस मार्च तक ओपन रहेगी। कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट छः से आठ मई दो हज़ार चौबीस को होगा। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको हेल्पलाइन नंबर भी प्रोवाइड किया गया है, तो कोई भी समस्या कोई भी क्यूरी है तो आप इनसे संपर्क कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स क्योंकि मैंने अभी यहाँ पर आपको सिर्फ गाइडलाइन बताई है, क्योंकि जो पोर्टल है वो सही से वर्क नहीं कर रहा है, तो जैसे ही इसका पोर्टल फ्रेंड्स सही से वर्क करने लगेगा दूसरा वीडियो फ्रेंड्स आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। अभी आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है क्योंकि पोर्टल अभी स्टार्ट ही हुआ है, तो यहाँ पर कुछ प्रॉब्लम्स आपको क्रिएट होगी ही, तो आपको वेट करना है। जैसे ही इसका लिंक सही से वर्क करने लगेगा उसके बाद मैं आपको अलग से अपडेट कर दूंगा। तो यहाँ पर अगर आपको हमारी अपडेट पसंद आई है, आप चाहते हैं ऐसे ही अपडेट्स आपको लगातार मिल सके, तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. Thanks for watching.